हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आप Play Store ओपन कर रहे हो तो आपको यहाँ पे Something Went Wrong ऑप्शन दिख रहा है। आप कोई एप्लीकेशन ओपन कर रहे हो तो आपको Something Went Wrong दिखाई दे रहा है। इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें आइए जानते हैं। चाहे ये दिखाई दे रहा हो चाहे ये दिखाई दे रहा हो, मैं आपको दोनों ही सॉल्व करके बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखें। ये आपको दिक्कत तब आएगी जब आप कोई सेटिंग में छेड़छाड़ करोगे या आपके फ़ोन में नेटवर्क को लेके दिक्कत होगी। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में इंटरनेट चेक करना है। ऐसा तो नहीं है कि आपका इंटरनेट बंद है, ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो इंटरनेट है आज का नेट यानी जो डेली डेटा लिमिट मिलती है वो ख़त्म हो गई हो, उसको चेक करिए और अपना नेट चालू करके बंद करके चालू करें सही से, और अपने फ़ोन को एक बार एयरप्लेन मोड पे लगा दीजिए और चेक करिए, आपकी दिक्कत सॉल्व हो जाएगी। दूसरा तरीका यह है कि आप अपने फ़ोन को बंद करके चालू कर सकते हो, इससे भी आपकी दिक्कत सॉल्व हो सकती है। अगर ये तरीका काम ना करे तो Play Store पे आप जाइए, इस पर लॉन्ग प्रेस करिए, आपको मिलेगा ऐप इन्फो। इस पे जाइए, आपके पास लगभग ऐसा पेज आएगा। अगर आपको ये पेज यहाँ से नहीं मिल रहा, सिंपल आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स ऑप्शन को खोलकर ओपन करना है। यहाँ पे आपको नीचे आना है, आपको मिलेगा ऐप्स, देख सकते हो ऐप्स वाला ऑप्शन है, इस पर टच करना है और आपको मिलेगा मैनेज ऐप्स या ऐप मैनेजर। तो आपको सारे ऐप मैनेजर वगैरह ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको गूगल Play Store ढूंढना है। मैं सर्च करता हूँ ताकि आपका समय ख़राब ना हो। मैं यहाँ पे Play Store ढूंढता हूँ तो यहाँ पे नीचे की तरफ ये रहा गूगल Play Store, इसको सिलेक्ट करता हूँ। आप भी ऐसे ओपन कर लीजिए। आपको यहाँ मिलेगा डेटा या कनेक्शन मेथड, इस पर टच करें, इन सबको चालू कर दीजिए, आपका सारा चालू होना चाहिए। ये मेरा चालू है। आपको यहाँ मिलेगा स्टोरेज, ढूंढिए ऊपर नीचे करके स्टोरेज पर टच करिए, आपको मिलेगा क्लियर डेटा। चिंता ना करें, आपकी कोई भी फाइल डिलीट नहीं होएगी, कोई भी फ़ोटो वीडियो फ़ोन से डिलीट नहीं होएगा। क्लियर ऑल डेटा करें, ओके करें और अब चेक करिए तो Play Store को ओपन करिए, थोड़ा सा वेट करिएगा, हमने क्लियर डेटा करा है तो Play Store ओपन होने में टाइम लगेगा। अब यहाँ पे आप कोई भी एप्लीकेशन या गेम डाउनलोड कर सकते हो। मैं पेटीएम इंस्टॉल करता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा वेट लेगा, ये पेंडिंग बताएगा क्योंकि हमारे फ़ोन में ये नेट धीरे है थोड़ा सा। और देख सकते हो ये इंस्टॉलिंग होने लग गई है। ऐसे आप भी कर सकते हो। मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।